हेलो स्टूडेंट्स, आप सबका अपने इस चैनल पे स्वागत है। CBSE Class 10 और 12 वाले बच्चे, आप सभी के लिए पासिंग क्राइटेरिया क्या है ये 2022 के लिए, ये बहुत आप सबको कंफ्यूजन करा। देखिए सीबीएसई के द्वारा से जो बातें बताई गई थी, जो 5 जुलाई 2022 का नोटिफिकेशन, इक्कीस का नोटिफिकेशन है, जिसमें टर्म 1 और Class 10 के बच्चों के लिए टर्म 1 और टर्म 2 में आपको कितना लाना है, 33 मार्क्स। जिसमें एग्जाम्पल समझिए कि थ्योरी में 9 नंबर, इंटरनल असाइनमेंट में 8 नंबर, टर्म 2 में भी थ्योरी आपका 7 नंबर। देखिए जो भी आपका रिजल्ट तैयार होगा वो टर्म 1 टर्म 2 रिजल्ट को मिलाकर ही तैयार होगा। आपको 33% मार्क्स लाना है टोटल टर्म 1 और टर्म 2 में। अब इसको आप देखें ओवरऑल अगर हम बात करें तो सबसे पहले टर्म 1 की बात अगर हम करते हैं तो टर्म 1 में और आपको थ्योरी में 9 नंबर और इंटरनल असाइनमेंट में 8 नंबर आपको लाना है। ये तो थ्योरी हुआ, एक्सटर्नल में हो गया। अब और इधर से बात करेंगे, आपको जो रिजल्ट तैयार हो रहा है वो मैं आपको फिर से एक बार रिपीट कर रहा हूँ कि टर्म 1 और टर्म 2 दोनों मिलाकर 33 मार्क्स लाना है, क्योंकि 50-50% में दो भाग में बटा हुआ था। अब इसको देखिए कि आगे हम कैसे इसको समझते हैं अच्छे से टर्म 1 और टर्म 2 के रिजल्ट को किस प्रकार से सीबीएसई बनाएगी। जो अभी आपको ये नोट सर्कुलर आपको अच्छी तरह पता है, सीबीएसई का D R I A C D इक्यावन ट्वेंटी ट्वेंटी वन डेट 5 जुलाई के बारे में बताया गया था, ठीक है, 5 जुलाई को आया था। उसमें साफ साफ क्या था, 50% जो होगा टर्म 1 में सिलेबस होगा और टर्म 2 के लिए भी 50% सिलेबस आपको पूछा जाएगा। तो यहाँ पर अभी हम समझते हैं स्टूडेंट्स कि किस प्रकार से हमें टर्म 1 और टर्म 2 के रिजल्ट को तैयार किया जाए। सो गाइस, वीडियो में पहली बार आए हैं, हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब योर चैनल, क्योंकि ये चैनल आपका अपना चैनल है, ठीक है। देखिए टर्म 1 टर्म 2 मिला के फिर मैं कर रहा हूँ 33%। अभी हम इसको चलते हैं टोटल। देखिए टर्म 1 में आपको 3 में 9 नंबर लाना है, ठीक है, 9 नंबर लाना है और इंटरनल असाइनमेंट में आपको 8 नंबर लाना है। तो 8 और 9 कितना हो गया, 17 नंबर, ठीक है। और टर्म 2 में अगर थ्योरी में आप 7 नंबर भी लाते हैं और इंटरनल असाइनमेंट जो है वो आपको 9 नंबर आपको मिल ही जाएगा। तो ओवरऑल अगर आप देखें टर्म 1 और टर्म 2 के रिजल्ट को अगर आप ऐड करेंगे तो देखिए 9 टर्म 1 का थ्योरी पेपर और इंटरनल असाइनमेंट का 8 नंबर, फिर 7 9 सब जोड़ने के बाद आपको 33 नंबर आपके आ जाते हैं। तो इस तरह से टर्म 1 और टर्म 2 के मिलाकर 10 क्लास का रिजल्ट में आप पासिंग क्राइटेरिया जो है उसको आप फाइंड आउट कर ले पाते हैं या आप गेन कर लेंगे 33%।
सो गाइज, यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह है कि 9 नंबर बच्चे और 7 नंबर पेपर में ना आए, ऐसा हो नहीं सकता है, क्योंकि स्कूल आपको ऑलरेडी मार्क्स देगी ही देगी। इसलिए आप बहुत आसानी से 33% मार्क्स गेन कर सकते हैं। अब उसी तरह से अगर आप देखेंगे क्लास 12 वाले बच्चों, जी हाँ, यहाँ पर एक बात बता दें कि आपको ओवरऑल यहाँ पर कोई बच्चे 29 नंबर लाए हैं या फिर आपका 28 लाए हैं, तो उस समय सीबीएसई ग्रेस मार्क्स नहीं देती। ग्रेस मार्क्स मैक्सिमम जो है किसी एक सब्जेक्ट पर है, ठीक है, ओवरऑल एक सब्जेक्ट पर अगर बात करें तो 5 मार्क्स से ज़्यादा नहीं देती है, ठीक है। सीबीएसई का ये नोटिफिकेशन भी है। उसी तरह से अगर हम पासिंग क्राइटेरिया की बात करें हम 12 के लिए, है ना, क्राइटेरिया के इसके लिए, तो देखिए इंटरनल असाइनमेंट में आपको कितना लाना है, छः आउट ऑफ ट्वेंटी, ये 9 क्लास लिखा गया है, ठीक है, 20 में से 6 नंबर टर्म 1 और टर्म 2 मिला के। प्रैक्टिकल असाइनमेंट में अगर आप एग्जामिनेशन में बात करें तो आपको 9 नंबर लाना है आउट ऑफ 30। उसी तरह से अगर हम passing marks of theory paper में करेंगे, जिसका 70 नंबर का आपका पेपर है, 70 नंबर में आपको कितना लाना है, वो आपको 24 लाना है। बहुत से ऐसे बच्चों को 10 में 10 भी थ्योरी या सॉरी इंटरनल या प्रैक्टिकल में मार्क्स मिलता है। अगर passing marks theory paper of, यहाँ जीरो गलत लिखा गया, 80 होगा। अगर 80 लाते हैं तब 80 में कितना 20। कुछ ऐसे पेपर 12 के होते हैं जिसके मार्क्स आपके फुल मार्क्स 80 दिया हुआ है, वहाँ पर 27 लाना है, ध्यान से समझिएगा। और जो भी टर्म 1 और टर्म 2 मिलाकर और 70 इधर है तो आप उसमें 24 लाना है। सो पासिंग मार्क्स को अगर आप बात करें तो इस तरह से आप सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो बहुत आसान है स्टूडेंट्स, आप अपने मार्क्स को गेन कर सकते हैं, है ना। साथ ही साथ अगर आप इसको अगर डिटेल में हम देखें तो बहुत आसान है आप लोग को पास करना, क्योंकि देखिए ये जो इन्फॉर्मेशन मैं आपको साथ शेयर कर रहा हूँ वो आपके लिए बेहतर है और अपडेट है और सही इन्फॉर्मेशन है। इसलिए कोई बच्चा ऐसा नहीं होगा कि 70 में 24 नहीं ला सकेगा, ठीक है, नहीं फोर्टी फोर्टी अगर 35 का अगर करें तो 12 नंबर नहीं लाएगा थ्योरी में। ऐसा कोई हमारा व्यूवर्स नहीं है जो इतना मार्क्स नहीं ला सकता है। सो गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और लोगों को शेयर करके ज़रूर बताएं। और साथ ही साथ हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, ठीक है स्टूडेंट्स। ओवरऑल उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे कि आपको 80 में 27 नंबर लाना है 12 वाले बच्चों के लिए। मैंने कहा ना कि 80 नंबर है। तो स्टूडेंट्स ये सारे बातों को इन्फॉर्मेशन मैंने आपके साथ शेयर किया। सो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।